तो गाइस कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं व्रत के लिए बीट रूट की पूड़ी। तो चलिए बनाते हैं। पहले बीट रूट को हम कट कर लेंगे, देन उसे वॉश करके उबलने के लिए रख देंगे। ये देखिए उबल रहा है। जब ये उबल जाएगा और लगे थोड़ा सा कि पक गया है, देन हम इसे निकाल के मिक्सी में पीस लेंगे। पीसने के बाद इसका पेस्ट हम बना लेंगे। व्रत में कुछ हल्दी भी खाना है और हम फिर लेंगे कुटू का आटा, सिंगाड़ा कुटू का आटा, देन उसमें इस इसे को डालेंगे और फिर उसके बाद हम इस आटे को सान लेंगे। सानने के बाद हम इसे अच्छे से सान के रख देंगे पाँच मिनट। उसके बाद हम इसकी पूड़ियाँ बनाएँगे। अगर आप व्रत रहते हैं नौ दिन का तो आप ये बनाइए। लगता ही नहीं है कि बीट रूट की मतलब चुकंदर की पूड़ी है। जिसको भी चुकंदर नहीं पसंद है वो इस टाइप से पूड़ी कुछ भी बना के खाए, आ, मतलब ईज़िली खा सकता है चुकंदर। ये देखिए आटा मैंने लगा दिया है। अब मैं एक पैन में ऑयल डाल के कढ़ाई में चढ़ा दूँगी। देन पूड़ियाँ गोल गोल बेल के और उसे तल लेंगे। और आलू चौका की रेसिपी मैंने आपके, आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपके साथ शेयर कर दूँगी। अब ये पूड़ियाँ मैंने बेल के रख ली हैं। देन अब मैं इसे फ्राई करूँगी। हाई फ्लेम पे इसे हम फ्राई करेंगे। देन ये देखिए पूड़ियाँ फ्राई कर रहे हैं। एक्चुअली व्रत में दिन में नहीं, लेकिन शाम के टाइम में एक टाइम लोग खाते हैं। तो तो ये पूड़ियाँ बन हेल्दी बनाएँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा व्रत में खाना ही नहीं चाहिए।
उसमें कुछ अब हमारी तैयार हैं।
Thank you for the watching.
नहीं खाते तो भी शरीर वीक होता है।
अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको मेरी नई नई वीडियो ऐसे ही मिलती रहे।
Then हमें को कुछ हेल्दी और थोड़ा और हेल्दी ही खाना चाहिए।
एंड पूड़ी जब हम दोनों पूड़ियों को तल लेंगे, देन आलू चौका के साथ हम इसे सर्व करेंगे। आप दही के साथ भी इसे खा सकते हैं, बहुत ही यमी लगती है। अभी तो आपका fast है, आप बिना fast के हों तो इसे आटे में आटे में सेम ऐसे करके बनाइए, बच्चों को दीजिए, क्योंकि ये हेल्दी होती है। beetroot चुकंदर बच्चे वैसे नहीं खाते हैं, बट अगर आप इसकी पूड़ी बना।